दोस्तों, आज मैं फिर एक वीडियो लेके आया हूं सी एन venugopalan जी की proposed petition to be filed in High Court for pension updation. कल ही मेरे को व्हाट्सएप पर सी एन venugopalan जी ने फ़ोन भी किया है और व्हाट्सएप पर मेरे को सात पेज का प्रपोज्ड पेटिशन जो कोर्ट में वो करने वाले हैं उसके सारे ग्राउंड्स हैं, सारा कुछ उन्होंने लिखा हुआ है, अपनी डिटेल भी लिखी है, pension updation के बारे में भी लिखा है। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी शेयर कर रहा हूँ, तो आप उसको सात पेज पढ़ के देखना, क्योंकि सात पेज अगर मैं बताऊंगा डिटेल में उसका एनालिसिस करेंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, फिर शिकायतें बहुत आती हैं। और दूसरी बात यह है कि उन्होंने प्रपोज्ड है, इसमें उन्होंने सजेशन मांगी है कि क्या मेरी कोई इसके अंदर एडिशन और कोई होनी चाहिए, क्या इसके अंदर कोई ग्रामर की एरर है, क्या इसके अंदर स्पेलिंग मिस्टेक है। छोटी से छोटी बात पर उन्होंने आपका ओपिनियन मांगा है। दूसरी बात उन्होंने कही है कि यूनियन Bank को उन्होंने लेटर लिखा हुआ है डी एफ एस के लेटर के बाद। तो डी एफ एस के लेटर के बाद डी एफ एस के लेटर में क्या लिखा है ये मैंने आपको पहली वीडियो में बताया है, क्योंकि डी एफ एस को जब इन्होंने pension updation के लिए कहा तो उन्होंने कहा कि every bank has managerial autonomy in H R matters. ये सरकार का जवाब है। आर टी आई के रिप्लाई में जब उन्होंने मांगा था तो उन्होंने कहा कि बैंक हैज़ मैनेजीरियल अटॉनमी है, स्व इच्छा है उसकी, उसके पास मोनोपली है, अटॉनमी है, स्वयं अधिकार है उसके पास एच आर मैटर्स के अंदर। तो इसका मतलब इनडायरेक्टली ये हुआ कि वह pension updation बैंक कर सकता है। तो इसीलिए उन्होंने लेटर लिखा कि मेरी pension बढ़ा दी जाए, मेरी pension अपग्रेड कर दी जाए, क्योंकि सरकार आपको ये कह रही है। तो उसका जवाब आने के बाद अगर कोई नेगेटिव रिप्लाई आता है तो वो पिटीशन फाइल करेंगे, कोर्ट में जाएंगे, हाई कोर्ट में जाएंगे। वो मैडम में मैंडेमस writ petition फाइल करना चाहते हैं। मैंडेमस रिट वो होती है जब कोई फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो हम रिट कर सकते हैं।
जब नॉर्मल होता है तो हम केस फाइल करते हैं, अगर कोई फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो हम सीधा हाई कोर्ट में रिट पिटीशन लगा सकते हैं। तो ये रिट पिटीशन ही तैयार हुई है जो मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ। तो उसके अंदर उन्होंने आपके सजेशन मांगे हैं, आपका ओपिनियन मांगा है, क्या इसके अंदर मॉडिफिकेशन चाहिए, क्या इसके अंदर करेक्शन की ज़रूरत है, क्या इसके कोई पॉइंट और भी ऐड करने की ज़रूरत है। तो इस तरह से उन्होंने ये भी कहा। तीसरी बात उन्होंने ये कही है, उन्होंने आपसे अपील भी करी है फाइनेंशियल हेल्प के लिए, क्योंकि मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ और मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स का मैं बहुत धन्यवादी हूँ। I am thankful to all my viewers जिन्होंने सी एन Venugopalan जी की फाइनेंशियल हेल्प करी है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरी रिक्वेस्ट को आपने माना है और सी एन Venugopalan जी ने कल फ़ोन पर मेरा thanks भी किया है कि आपकी अपील पर मेरे पास कुछ पैसे आए हैं। देखिए दोस्तों, सी एन Venugopalan जी ने भी अब अपील डायरेक्ट करी है, आप खुद उन्होंने अपील करी है, मैं उनकी अपील भी पढ़ के सुनाता हूँ। लेकिन साथ में उन्होंने ये कहा है कि एट your convenience, जिनको कोई मजबूरी है वो मुझे पैसा ना दे, जिनके पास फाइनेंशियल डिफ़िकल्टी घर में चल रही है वो भी पैसा ना दे, जो भी मजबूरी है, जो अपनी सुविधा के साथ सुविधा के साथ जो बीमारी में उलझ रहे हैं, जिनको खर्चा बहुत है घर का, दुख तकलीफ़ आ गई है, वो भी मेरी मदद ना करे। बहुत ही पोलाइट है, बहुत ही सबमिसिव और बहुत ही जेन्युइन अपील उन्होंने करी है। तो इसलिए भाइयों, क्योंकि उनके ऊपर बहुत बर्डन पड़ गया है, हाई कोर्ट के वकील की फ़ीस बहुत है, लाखों में पैसा ले रहे हैं, तो उनके पास दूसरी पिटीशन भी आप फाइल करने जा रहे हैं, बैंक के साथ भी वो फाइट कर रहे हैं, आई बी ए के साथ भी फाइट कर रहे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस मिनिस्ट्री के साथ भी फाइट कर रहे हैं, तो राष्ट्रपति को भी उन्होंने लेटर लिखा है। तो कोई फील्ड उन्होंने छोड़ा नहीं है नाकाबंदी करने में। आई बी ए की चारों तरफ से नाकाबंदी करी है। हाँ, ये बात दुख की है कि यू एफ बी यू के ऊपर कोई उन्होंने ऐसा कोई कंप्लेंट नहीं करी है या उनके ऊपर कोई केस फाइल नहीं करा है कि करोड़ों रुपए का फंड हमारा इनके पास है, वो हमारी हेल्प क्यों नहीं करते। लेकिन उसके बाद तो ये अपील उनकी बड़ी सबमिसिव है, तो उसको भी आप सुनते जाइए। मैं आपको थोड़े दो चार लाइनें पढ़ के भी सुनाऊंगा और आपको मैं वीडियो में अपील भी दिखाऊंगा। तो रिट पिटीशन कादे किसके बारे में है जो आपको सारा बताएंगे, वो क्या चीज़ क्या कहना चाहते हैं, मैं आपको पढ़ के भी सुनाता हूँ दो चार लाइनें, और आप उसको समझ आएंगे क्या भाव है इसका।
Pensioner friends are requested to required in their opinion now the, अच्छा ये तो है उनकी जो वो मांग रहे हैं। अच्छा ये देखिए कौन किस किस पॉइंट के ऊपर वो करना चाहते हैं। To issue a writ of mandamus other other right or order directing the banks to upgrade the pension. Upgrade pension upgrade करने के लिए वो कोर्ट से डायरेक्शन चाहती हैं कि बैंक को डायरेक्शन दें। रिवाइज्ड पे स्केल, उन्होंने ये कहा जब भी पे स्केल रिवाइज्ड हुए हैं मेरे को तब से pension रिवीजन दी जाए with interest pension regulation act के तहत, and pay him arrears of pension together with interest from the date of accrual of pension to the date of the payment. देखिए पहली बात तो उन्होंने ये कही है। दूसरी बात कही है to issue a mandamus other writ or order directing the bank to make good of the pension fund to the amount paid to the whole time directors. देखिए whole time director C N Venugopalan ji खुद इंडिपेंडेंट डायरेक्टर रहे हैं स्टेट बैंक ऑफ ट्रावनकोर के, तीन साल ये डायरेक्टर रहे हैं दो हज़ार चौदह से सत्रह तक। तो इन्होंने उनतीस ईयर जॉब करी है। उन्नीस दस इकहत्तर को इन्होंने वी आर एस ली थी, सेवेंटी वन में ये वी आर एस ली थी, तो उन उन ट्वेंटी नाइन ईयर इन्होंने सर्विस करी है। तो देखिए उसके बाद भी ये इन्होंने कहा है कि होल टाइम डायरेक्टर को pension फंड से अपने पैसा कैसे दे दिया, तो pension फंड को ये वापस करें पैसा। तीसरी बात उन्होंने कही है कि इसका जो ऑडिट है सी ए जी काग कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल से ऑडिट करवाया जाए pension फंड का, तो ये उन्होंने करी है। ती, तीसरा इंटरम रिलीफ की उन्होंने बात करी है, तो honourable court may be pleased to direct the first respondent to dispose of the case at an earliest, तो ये इसके बारे में बात हुई है। तो दूसरी आगे वो चल के कहते हैं कि जो पिटीशन है मैं आपको दिखा रहा हूँ, मैं आपको लिंक भी दे रहा हूँ सात पेज का, उसको पढ़ लें। देखिए petition propose to be filed for the updation of pension, जो उन्होंने रिलीफ की बात करी है after knowing response of Union Bank. तो तीनों पॉइंट जो है वो मैंने आपको बता दिए हैं। इसमें उन्होंने एक रिक्वेस्ट करी है, the petitioner retired as manager on बीस चार दो हज़ार एक फ्राम the दो हज़ार एक में ये रिटायर हुए हैं, सेवेंटी वन में इन्होंने ज्वाइनिंग की थी from the bank through voluntary retirement scheme दो हज़ार दो हज़ार एक after rendering service twenty nine year service करने के बाद इन्होंने रिटायरमेंट ली ट्वेंटी तेरह दस उन्नीस सौ इकहत्तर को। Later he was appointed as a independent director State Bank of Travancore दस एक दो हज़ार चौदह upon nomination by the first respondent. Union Bank ने ही इनको नॉमिनेट किया था, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनाने बनाया था।
तो इसलिए उन्होंने ये करी है। दूसरी उन्होंने कहा petition is in receipt of pension from, तो उन्होंने pension की डेट भी बताई है। तीसरा उन्होंने बताया pension was introduced to the bank as per Pension Regulation Act। उन्होंने सेक्शन थर्टी फाइव की और pension regulation act ninety five की बात भी करी है। तो इसके सारे कुछ उन्होंने पॉइंट दिए हैं, सारा इसको पढ़ के आप इसके सजेशन भी दे सकते हो। दूसरी बात उन्होंने इसमें करी है, any payment may be made to my account number। उन्होंने अपना अकाउंट नंबर दिया है। ये state Union Bank of India N Paravur branch है। I F S code में फिर आपका दिखा रहा हूँ जो सी एन Venugopalan जी ने लिखा है। तो अच्छा, उन्होंने जो अपील करी है उसमें लिखा है anyone who wants to support can do at their convenience। जैसे भी आपको सुविधा है वैसे ही करें। उन्होंने ये नहीं कहा कि मेरे को कम से कम इतनी अमाउंट देनी है। देखिए मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे सब्सक्राइबर्स, आप कितनी भी हेल्प कर सकते हैं। किसी की दो सौ रुपया करना है, किसी ने पाँच सौ करना है, किसी ने हज़ार करना है। ज़रूरी नहीं है कि मोटी अमाउंट देनी है। सी एन Venugopalan जी बहुत अच्छे डेडिकेटेड पेंशनर हैं और बैंक के लिए बहुत फाइट कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि हमने बहुत ही अमाउंट देनी है, लाखों में देनी है। तो इसके लिए उनका छोटी से छोटी अमाउंट भी आप दे सकते हैं। लेकिन पाँच लाख पेंशनर है, अगर सौ सौ रुपया भी देंगे तो कितने पैसे बन जाते हैं, एक एक हज़ार रुपया देंगे तो कितने करोड़ बन जाता है, तो कितनी सपोर्ट हो जाती है। Those who have supported earlier, जो मेरे को पहले कर चुके हैं उनका धन्यवाद भी किया। जो उन्होंने मेरे को फ़ोन पर बताया है वही बात इसमें लिखी है। Those who are facing extreme और डिफ़िकल्ट।